So hello guys welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, अगर आप यूज़ करते हैं सैमसंग के डिवाइसेस और अगर आपको सैमसंग के डिवाइस में Pendrive को कनेक्ट करना हो तो इसकी क्या प्रोसेस होती है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो देखिए, यहाँ पे आपको कुछ चीज़ों की रिक्वायरमेंट रहेगी। पहला तो आपका कंपलसरी हो गया फ़ोन, दूसरा आपका रहेगा ओटीजी, सेकंड आपका हो गया Pendrive, ठीक है। और बात करें अगर ओटीजी की, तो जहाँ तक हम जो फ़ोन यूज़ करें सैमसंग का, इसमें हमें डिफ़ॉल्ट में ही, मतलब बॉक्स में ही हमें ये ओटीजी कनेक्टर मिल गया था। तो अगर आपको भी मिल जाए तो काफ़ी अच्छी बात है, या फिर अगर आपके बॉक्स में न मिले तो आप इसे मार्केट से परचेस कर सकते, यूएसबी कनेक्टर नाम से आता ही है, ठीक है। तो अगर इसकी प्रोसेस की बात करें तो सिंपल हम यहाँ पे आपको बताते हैं इसकी क्या क्या प्रोसेस रहती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये आपका ओटीजी जो रहता है, ये आपका Pendrive रहता है, पीछे में आपको ये सॉकेट मिलता है, सिंपल आपको इसे यहाँ पे फिट कर लेना होगा, ठीक है। Then यहाँ पे आपका स्मार्टफोन आ गया और जो आपके चार्जिंग का केबल रहता है पीछे में, आपको यहाँ पे इसे सेट कर देना होगा। Then set करने के बाद आपका जो Pendrive रहेगा वो कनेक्ट हो जाएगा, आप अपने माई फाइल्स में से देख सकते हैं, ठीक है। तो सिंपल आपको यह प्रोसेस को फॉलो करना है, then आप यूज़ कर सकते हैं अपने Samsung Device में Pendrive को, ठीक है, इस कनेक्टर के माध्यम से। सो टॉपिक is cover, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.